ंडे की Ko mul Earth एक टॉक एंडे मेंट को इनिय। एक्शिस्टिक कर हमें ईन फॉस्ट पोई जंट भी एंसेते में एक्शिजट करे होसे सब्सक्राइब में आपक मसल भीउघ ईक करें में इसे में वाक्सिमम्साइज इनमरेव के ब्लॉक टे ہुं काया है इस और यह को कैसे क्रइस में तो इसके啊 का shall का एक को इसे उ।best सुंद्रिक है और 10 देडिकर का 10 देंग में डूसरा के एसके के सैस्ट करेंड साइथ क्रेंड साइज मीना नमबर ऑफ श्युनिप्त सैथिक में में इस में 5ronics इंट इंट चाहिए 1,2,3,4,5 वेनिंग प्लिसीज पर आप पुन्सीन काहिए रिसम गार्वज और जीरो वैली तो इसका करेंट साइज करकें प्लस अधर केस किया एन न मीं से एन के लिए प्लस अधर केस किया एन मीस एन के अंदर मैनेज करें इन नंबर ओफ एलिमेंट्स मीं सब्सक्राइब कर आप लिए टारेक्ट्ली इंसेट कराना पॉसल लिए उस्चेक कर सकते हैं का वेलिए प्लस एक जिस्टिंग लास्ट एलिमेंट का इंडेक्स क्या हुआ जस्ट एन माइनस वन तो जस्ट लास्ट एलि होती नहीं है जो भी नियू आइटम है डारेक्ट्ली नियू आइटम किस प्लेस पर असान करा हुए ए ओफ एन्थ इंडेक्स एक कोस्ट टू नियू एलिमेंट और नियू आइटम वाटेवर सपोर्ज नियू आइटम क्या 60 इसकेस में एन का क्रेंट वेली एक्जिस्टिं क्या होता है एन माइनस वन बनमोर केस में एरेकें दर फाइव एलिमेंट्स प्लेंट क्या था अपको स्प्लेंट्स एक्जिस्ट सेक्स केस में आपको को consolidate कितने statements करना only these two statements clear again finally operations को perform करने के लिए logics के आँगे always में आपको रेफर किया किसी प्रोग्राम को create करने के लिए just four steps follow करें first step providing variable declarations तो variable declarations के point of view से बात करें कितने variables required होंगे array then array का size manage करने के लिए प्रोग्राम करें एन एरे के index को manage करने के लिए रिक्राड के वह इत्रेटेव वरिवल आई प्लस जिसा आइटम को insert कराना है inserted element और आइटम वेरिवल क्लियर टोटल कितने वेरिवर्स प्रिक्वार्ड है फोर बेरिवर्स के रिस्पेक्ट में आल्री डेलेशन प्लस प्लस इंसाइड मैं फंक्शन मैं के अंदर एरे क्रियेट के एरे के इसका maximum size का रिफान किया जस्ट टैनिसके सेरे का maximum size का 10 क्लियर नेक्स्ट वन उसके जस्ट वाद एरे के लिए logical size रिट किया वा यूजिंग वेरिवल एं तो नेक्स्ट टाइम नेक्स स्टेट वन मीस फर्स्ट स्टेप के था प्रोवाइडिंग वेरिवल डिकलेशन सेगिन स्टेप के रहा था चैनली रिडिंग इन्पोट्स तो इसके समें कितने इन्पोट्स रिट करने जरू हो था सबसे वेले रिट क्या करोवे करेंट size of array in the form of variable एंड मिस रिडिंग वेल्य वेल्यू अगर एंड का वेल्यू 5 एंटर किया देन एरे के अंदर कितने इन्पोट्स रिट करोगे तो फर्स्ट केस में आप चेक कर सकते हो तो मैंसे डिस्क पर कराने वाद इसके अपके थूँ वेल्यू किस के लिए रहा है एंड के लिए सब्सक्राइब एंड के लिए मैंने वेल्यू एंटर किया जास्ट फाइव प्लस एरे में कोई वेल्यू सानी इनिशली जब एरे के अंदर सारे-सारे अलिमेंट करें गार्वेज क्लियर तो इस दा एक्जिस्टिंग किस नेक्स्ताइम इसके बाब एंड का वेल्यू 5 सब्सक्राइब उसके अरे के लिए कितने मारेज कराना हुब तरी एंड का वेलिए खीन फाइव है जो भी लॉजिक्स से कितने वार एंड ग्डीकट हों जास्ते एंड हिसे एंड टायिकर गांग नेंट्स एंड टायिक्स हुए घ्ञिट होग गान वान वाई-बाइन वैलिज इंटर करा थे इसके से लोग फ़फाई राम का में परबस कि ए ए शी प्रोडाम टू इन्सर्ट गेविन एक्षट पॉजिशन लास्ट पोजिशन में इन्सर्ट को यह उता दुजिशन कनिशन झाहि न इसे एक्षक्थे एरे के आये नियू आइटम तो लाट पो जोचन कर्या है यह उसलाप प्रीग Сп Мих एंड विली ओफ इंसर्टेड आइटम क्लियर ठी इंपोट्स इंपोट्स रिड करने के बाद इसके लौजिक्स लॉजिक्स के रिस्पेक्ट में इसके सब प्रोग्म का में पर बच क्या है इंसर्टिंग निव एलिमेंट एंड पोजिशन ऑप अद फॉजिश्ट निका ज्य आइटम का वैली का चैनि और ऐन का प्लेसर पलेसल का फाइब दीग ओर इस के अबिवर्जेस में का साइज क्याएब था भाइब अब करेंट साइज ईब करेंड क्या हुआ सक्स темпер racist क्रेक्ट इसके अब इंपर प्लस प्लस clear one more case just operations perform करने से पहले आप एक वार चेक भी कर सकते हो current item of array तो current element display कराने के लिए मैंने अल्जी separate function ग्रेट किया display इस display function का purpose किया just displaying all elements of given array तो इस case में पहले insertion से just पहले मैं एक वार element display कराऊंगा तो first time initially कितने item डिस्प्ले होंगे 10 up to 50 डिस्प्ले के लिए call क्या करा लाएंग जस्ट उजरी इसकेस में जस्ट एन का वेली क्या हो जागा इंक्रीमेंट तो यहन के के समें वैली क्या हो जाए यहन की वैली क्या हो जाए इसकेस में 6 और अगें वन मोर ताम एरे के element डिस्प्ले कराएंगे using display function फर्स्ट ताइम डिस्प्ले फंक्शन से लाइन चेंज करने के लिए अब में में कोई पर्टिक्लर फंक्शन रहाए का सकते हो तो इसकेस में डिस्प्ले काने वाद इस्प्ले काल किया जास्ट पोसर्ट एम्टी पोस्स तो इसकेस में लाइन चेंज जो जा तो next time element next time again can display 10 20 30 40 50 and 60 clear is a new element inside के space हुगा end position of the array